रूद्रप्रया के उखीमट ब्लॉक के सलामी तोक में ग्रामीन पिछले 50 साल से जमीन के मलकाना हक के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं 1964 में कुंड चोपता मुटर बार्ग निर्मान के दौरान ग्राम पंचायत भटवाडी के करेला तोक से पांच परिवारों को सलामी तोक में विस्थापित किया गया था लेकिन तब से ग्रामीनों के नाम पर जमीन दर्ज नहीं हो पाई है लोगों ने अब शासन प्रशासन सेयार पार की लड़ाई का मन बना लिया है ग्रामीन अब 23 मार्च से सलामी तोक में आंदोलन चुरू करेंगे उकी मट तैसिल के दौरा तैसिलदार साहब और एस्टम साहब के दौरा काकिक कमिशनर के दौरा जो है आपको बताया गया है कि जमीन ये और लिकर के हमारे पूर्वदों अनपल लोग थी और उनको दिया गया सन चोसत में बासर्थे कारवाई हुई और चोसत में उन्होंने एक आगज जो है हमारे पूरवदों के पाद दिया कि आपको करेला की जमीन के संटे की जमीन सलामी तोक में दी गई है 1964 में कुंड चोपता मुटर बार्ग निर्मान के दोरान ग्राम पंचायत भटवाडी के करेला तोक से पाँच परिवारों को सलामी तोक में विस्थापित किया गया था लेकिन तब से ग्रामीनों के नाम पर जमीन दर्ज नहीं हो पाई है लोगों ने अब शासन प्रशासन सेयार पार की लडाई का मन बना लिया है ग्रामीन अब 23 मार्श से सलामी तोक में आंदोलन चुरू करेंगे हम लोगों ने इसमें फोरेस डिपार्टमेंट को लिखा हुआ है लेकिन इसमें शासन स्तर से कारेवाई होनी है वन रिठाक दोरा इसमें अनापती दी जानी है और कारेवाई आगी की जानी है अने वाले समय में इसमें उन लोगों को लिखा दी जानी है उखी मर्ट तैसिल के द्वारा तैसिलदार साथ और स्टम साथ के द्वारा काकिक कमिश्णर के द्वारा जो है आपको बताया गया है कि जमीन या और लिकर के हमारे पूरवदों बढ़ लोग थी और उनको दिया गया संचोसत में बासर्थे कारवाई हुई है और चोसत में उन्होंने एक आगय जो है हमारे पूरवदों के पाद दिया कि आपको करेला की जमीन के संटे की जमीन सलामी तोक में दी गई है